दोस्तों, बासठ दिन बाद यानी 10 मई 2024 को केदारनाथ मंदिर का कपाट खुल जाएगा, जिसे लेकर अभी से तैयारियां भी शुरू कर दी गई है। लेकिन क्या आपको पता है कि केदारनाथ मंदिर को जागृत महादेव क्यों कहा जाता है? आखिर कैसे 400 सालों तक बर्फ में दबे रहने के बाद सुरक्षित रहा ये मंदिर? आज आपको इस वीडियो में केदारनाथ से जुड़ी कुछ ऐसी रोचक बातें बताएंगे जो शायद ही आपको पता होगी। तो चलिए देर ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। केदारनाथ मंदिर को लेकर ऐसी मान्यता है कि यहाँ पर भगवान शिव अपने भक्तों को साक्षात दर्शन देते हैं और तो और आज भी यहाँ पर भैरवनाथ केदारनाथ मंदिर की रक्षा करते हैं, जिन्हें भगवान शिव के उग्र अवतार के रूप में जाना जाता है। भैरवनाथ मंदिर के लिए एक रक्षक हैं जो किसी भी तरह की बुराई को मंदिर से दूर रखते हैं। यही कारण है कि जब इस मंदिर का कपाट छह महीने बाद खुलता है तो वहां एक दिया जलता दिखता है। यह दिया मंदिर के बंद होने से पहले मंदिर के पुजारी द्वारा प्रज्वलित किया जाता है। हैरान कर देने वाली बात यह है कि जब मंदिर का कपाट छह महीने के बाद खुलता है तो वह दिया बिल्कुल वैसे ही जलता रहता है जैसा पहले जलाया गया था। ऐसा कहा जाता है कि जब छह महीने के लिए कपाट बंद रहता है तब नंदी और भैरवनाथ दोनों लोग भगवान शिव की पूजा करते हैं। यही कारण है कि जब साल 2013 में केदारनाथ में प्रलय आया था तब वहां कोई नहीं था। तब केदारनाथ की शिवलिंग पर बेलपत्र हमेशा चढ़ा मिलता था, जो आज भी लोगों के लिए एक रहस्य का विषय है। मंदिर के गर्भगृह में हर समय अंधकार रहता है और दीपक के माध्यम से भगवान भोलेनाथ का दर्शन किया जाता है। यहाँ स्थापित शिवलिंग स्वयंभू है, जिस वजह से इस स्थान का महत्व और अधिक बढ़ जाता है। शास्त्रों में बताया गया है कि kedarnath dham में सबसे पहले मंदिर का निर्माण पांचों पांडव ने किया था, लेकिन वह समय के साथ विलुप्त हो गई, जिसके बाद आदि गुरु शंकराचार्य जी ने इस मंदिर का पुनः निर्माण किया था। खास बात यह है कि उनकी समाधि भी इस मंदिर के पीछे ही उपस्थित है। वैसे तो केदारनाथ मंदिर के दर्शन करने का सपना हर किसी का रहता है और कहा जाता है कि जब बाबा बुलाते हैं तभी कोई वहां पहुंच भी पाता है। लेकिन आपके जानकारी के लिए बता दूं कि अगर आप भगवान केदारनाथ का दर्शन करने जाते हैं और भैरवनाथ का दर्शन नहीं करते हैं तो आपकी यात्रा अधूरी मानी जाती है। इसीलिए अगर आप केदारनाथ दर्शन करने जाते हैं तो भैरवनाथ का दर्शन करना बिल्कुल भी ना भूलें। kedarnath मंदिर दुनिया का इकलौता ऐसा मंदिर है जहां भगवान शिव साक्षात अपने भक्तों को दर्शन देते हैं। आपको बता दें कि एक साधु के रूप में महादेव ने यहीं पर अपने एक भक्त को दर्शन दिया था और यही कारण है कि भगवान केदारनाथ को जागृत महादेव कहा जाता है। आपको बता दें कि मंदिर में पूजा पाठ या अनुष्ठान किसी पुजारी द्वारा नहीं किया जाता है, बल्कि यहाँ की पूजा विशेष समुदाय के सदस्यों द्वारा की जाती है। हालांकि मुख्य पुजारी मंदिर के अंदर अनुष्ठान नहीं करते हैं। मुख्य पुजारी जिसे रावल कहा जाता है, वे कर्नाटक के वीरशैव जंगमन समुदाय से जुड़े हुए हैं और केवल अपने अधीनस्थों को ही यहाँ की जिम्मेदारियां सौंपी है।
धर्म पुराणों में बताया गया है कि भविष्य में केदारनाथ मंदिर विलुप्त हो जाएगा और केदारनाथ मंदिर एक रहस्य बनकर ही रह जाएगा। पुराणों की भविष्यवाणी के अनुसार इस समूचे क्षेत्र के तीर्थ लुप्त हो जाएंगे। माना जाता है कि जिस दिन नर और नारायण पर्वत आपस में मिल जाएंगे, मार्ग पूरी तरह से बंद हो जाएगा। केदारनाथ मंदिर भारत के सभी शिव मंदिरों में से सबसे ऊंचा है, जो समुद्र तल से तीन हजार पाँच सौ तिरासी मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। खैर, केदारनाथ मंदिर को लेकर ऐसे अनेकों रहस्य हैं जिनको शब्दों में नहीं पिरोया जा सकता है। फिलहाल क्या आप केदारनाथ गए हैं? अगर हाँ तो हमसे अपना अनुभव जरूर साझा करिएगा। मेरा नाम शिखा है और आप मीडिया लैंड नेटवर्क देख रहे हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। धन्यवाद।